हाय, मैं Sejal Mishra एक नए वीडियो में आप सभी से फिर से मिलने आई हूँ। आज हम भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के मूल पाठ मातृभाषा प्रेम के दोहे की व्याख्या एकदम अच्छे से पढ़ेंगे। हमने इससे पहले वाली वीडियो में भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के का जीवन परिचय, उनकी रचनाओं का वर्णन बता दिया था। आज हम इनके द्वारा रचित यही मातृभाषा प्रेम के दोहे की व्याख्या पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हम कोई भी दोहा वगैरह पढ़ते हैं तो सबसे पहले हमारा हेडिंग क्या रहता है? अद्यांत, जिसको संकेत भी कहते हैं। संकेत में थोड़ा सा स्टार्टिंग का लिखते हैं, जैसे निज भाषा उन्नति डॉट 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 थोड़ा सा लास्ट का हिय को शूल, ये हमारा अद्यांत हो जाता है। सेकंड हेडिंग हमारी क्या होती है? संदर्भ। तो संदर्भ में आप यही लिखेंगे कि प्रस्तुत अवतरण या प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी काव्य अंजलि के मातृभाषा प्रेम पर दोहे नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। अब हम बिना देरी के आपका वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले ये है कि इसमें प्रसंग भी लिखा जाता है। तो प्रसंग में सिर्फ आप यही लिखिएगा, क्योंकि इसमें जितने भी हम जितने दोहे पढ़ेंगे, पूरे दस दोहे हैं, तो दसों दोहों में सबसे ज़्यादा सब हर एक दोहे में ही क्या है, हमारी राष्ट्रभाषा जो हिंदी है उसी को बढ़ावा देने की बात भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं को शूल। निज मतलब निज भाषा, अपनी भाषा, अपनी हिंदी भाषा उन्नति है। जब तक हमारी अपनी भाषा की उन्नति नहीं होगी, कहने का तात्पर्य है कि हमारे जीवन शैली का मुख्य आधार क्या है, हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है। तो हमें क्या करना चाहिए, अपने भाषा हिंदी का उन्नति करना चाहिए, तब सब उन्नति को मूल, तभी हमारी सारी उन्नति का वही क्या है, हमारा निज भाषा, हमारी जो हमारी जो मूल भाषा हिंदी है वही क्या है, हमारे हर भाषा की उन्नति, हमारी उन्नति का मूल कारण है। बिना निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं को शूल, बिना हमारे राष्ट्रभाषा, बिना हमारे हिंदी भाषा के ज्ञान के हमारे हृदय का क्या होता है, शूल मतलब यहाँ कांटे से लिया गया है। तब तो हमारे हृदय का क्या होगा, हमारे हृदय कांटे की तरह कुदेरता रहेगा। हम भले कोई भी भाषा पढ़े, लेकिन हमें क्या करना चाहिए, अपनी राष्ट्रभाषा हिंदी को हमेशा बढ़ावा देना चाहिए। अब हम अगली देखते हैं, आपको शायद इसका व्याख्या अच्छे से समझ में ना आया तो एक बार हम फिर से बता देते हैं। निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिना निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं को शूल। जब तक हम अपनी निज भाषा, अपनी राष्ट्रभाषा हिंदी को बढ़ावा नहीं देंगे तब तक हमारी कोई भी उन्नति नहीं होगी, क्योंकि हमारी ही भाषा, हमारी राष्ट्रभाषा ही हमारी उन्नति का मूल है, मतलब जड़ है। बिना निज भाषा ज्ञान के, बिना हमें हमारी भाषा के ज्ञान के मिटत नहीं को शूल, हमारे हृदय का शोक अर्थात हमारे हृदय का कष्ट दूर नहीं होगा। आगे देखते हैं। अंग्रेजी पढ़ के यद्यपि सब गुण होत प्रवीण, पै निज भाषा ज्ञान के बिन रहत हीन के हीन। अंग्रेजी पढ़ी जगह यद्यपि मतलब अंग्रेजी पढ़कर, चाहे कोई कितना भी अंग्रेजी पढ़ ले, सब गुण होत प्रवीण। अंग्रेजी पढ़ के क्या होता है, हमारे सारे गुण प्रवीण मतलब होता है चालाक हो जाना, कि अंग्रेजी पढ़ के आप भले कितने चतुर हो जाएं, प्रवीण क्यों ना हो जाए, पै निज भाषा ज्ञान बिन रहत हीन के हीन, पर बिना निज भाषा, बिना अपनी भाषा के ज्ञान के, यहाँ पर कवि यही कहते हैं कि पर बिना अपनी भाषा के ज्ञान के रहत हीन के हीन। आप क्या है, हीन के हीन ही हैं। भले ही आप अंग्रेजी पढ़ के कितने ही प्रवीण क्यों ना बन जाए, लेकिन जब तक आप अपनी हिंदी भाषा को नहीं जानेंगे आप हीन के हीन हैं। अगला हम देखते हैं, उन्नति पूरी है तबही जब घर उन्नति होए, निज शरीर उन्नत किए रहत मूढ़ सब कोय। उन्नति हु पूरी है तभी जब घर उन्नति होए। यहाँ पे कहने का तात्पर्य है कि उन्नति पूर्ण, उन्नति तभी होगी, हमारी पूर्ण उन्नति तभी होगी, तभी होगी जब घर उन्नति, जब हमारे घर का उन्नति होगा। कहने का तात्पर्य यही है कि भले आपके, आप खूब बढ़िया सा सेंट वगैरह लगा लिए, खूब बढ़िया सा ड्रेस पहन लिए, एकदम महाराजों वाला मतलब पोशाक पहन के आप क्या कर रहे हैं, चल रहे हैं, और आपके पापा फटे हुए कपड़े पहन रहे हैं, तो क्या इसमें आपकी, आपका बखान होगा कि लड़का ऐसा है और बाप ये पहना है, ऐसे कर रहा है, तो क्या इसमें आपका कोई अच्छा ही होगा? नहीं, बल्कि आपका और अपमान ही होगा। तो उसी प्रकार बिना हमारे, जब तक हमारी खुद की घर की उन्नति नहीं होगी तब तक क्या होगा, तब तक हम हमारा उन्नति नहीं होगा। निज शरीर उन्नति किए, भले ही हमारा पूरा शरीर उन्नति क्यों ना कर ले, भले ही हम पूरा क्या हो ठाट बाट से क्यों ना रहे, रहत मूढ़ सब कोई, लेकिन सबके लिए मूढ़ मतलब यहाँ पे मूर्ख से दिया गया है, हम सबके लिए क्या रहेंगे, मूर्ख ही रहेंगे। उन्नति पूरी है तभी, उन्नति पूरी है तभी जब घर उन्नति हो, उन्नति तभी पूर्ण होगी जब हमारे घर में उन्नति होगी। निज शरीर उन्नति के, भले ही हम अपने शरीर को की उन्नति कर ले, हम बहुत अच्छा बन जाए, लेकिन फिर भी क्या रहत मूढ़ सब कोई, लेकिन हम सबके लिए क्या रहेंगे, मूढ़ यानी मूर्ख ही कहे जाएंगे। अगला देखिए, निज भाषा उन्नति बिना कबहु न होए सोए, लाख उपाय अनेक यो भले करे किए कोय। निज भाषा उन्नति बिना कबहु न होए सोए। यहाँ पर कहने का यही तात्पर्य है कि निज भाषा उन्नति बिना, बिना निज भाषा अपने उन, अपनी भाषा के उन्नति के कबहु न होए सोए, हमारा कोई भी कार्य, सोए मतलब यहाँ कार्य है, हमारा कोई कार्य होने वाला नहीं है। निज भाषा उन्नति बिना, हमारे भाषा के, हमारे खुद के हिंदी भाषा के उन्नति के बिना हमारा कोई कार्य होने वाला नहीं है। लाख उपाय अनेक यो भले करे किए कोई, भले ही कोई लाख अनेक लाख उपाय, सौ उपाय, चाहे जितने उपाय कर ले, लेकिन बिना हमारी भाषा के हमें क्या होगा, हमारा कोई कार्य आसानी से होने वाला नहीं है। तो आपको समझ में आया होगा, बिना अपनी भाषा के उन्नति के हमारा कोई कार्य होने वाला नहीं है, भले ही कोई लाख करोड़ उपाय क्यों ना कर ले, लेकिन बिना अपने भाषा के अपना कार्य होने वाला नहीं है। हम पांचवा देखते हैं, एक भाषा एक जीव एक मत सब घर के लोग, तबै बनत है सबन सौ मिटत मूढ़ता सोग। एक भाषा एक जीव इकमत सब घर लोग। यहाँ पे कहने का तात्पर्य यही है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी क्या करते हैं, यहाँ पे मतलब संकेत देते हुए कहते हैं कि हमारे हर एक घर में एक ही भाषा होनी चाहिए, हर एक जीव का एक ही भाषा होना चाहिए, एक मत, सबका एक ही लक्ष्य होना चाहिए। सब घर के लोग जितने भी मतलब हमारे घर यहाँ हमारे राष्ट्र हमारे राज्य से लिया गया है कि हमारे इस पूरे राज्य में सभी लोगों की एक भाषा, एक मत, एक लक्ष्य होना चाहिए। तबे बनत है सबन जो मिटत मूढ़ता शोक, तभी हमारे राष्ट्र का अच्छा निर्माण होगा। मिटत मूढ़ता, मूढ़ता जैसे मूढ़ का यहाँ पे बताया ना आपको अर्थ कि उसका मतलब क्या होता है, मूर्ख होता है, मूढ़ का अर्थ। तो उसी प्रकार तभी क्या होगा, हमारी मूर्खता का नाश होगा और हमारा एक अच्छे राष्ट्र का निर्माण होगा। हमारे सभी लोगों की एक भाषा, एक मत और एक लक्ष्य होने से हमारे राष्ट्र का अच्छा निर्माण होगा और सबकी मूर्खता का नाश होगा। अगला देखते हैं। और एक अति लाभ यह या में प्रकट लखात, निज भाषा में कीजिए जो विद्या की बात। और भी इसके अनेक लाभ है, जैसे और एक अति लाभ है और एक यह भी लाभ है या में प्रकट लखा, जिस जो जैसे कि जब हम कुछ भी लिखते हैं या पढ़ते हैं तो निज भाषा में कीजिए जो विद्या की बात। हम कुछ भी पढ़ाई करते हैं या लिखते हैं तो उस बात को अगर हम अपनी भाषा, अपनी विद्या की बात अपनी भाषा में करें तो वो हमें अच्छे से और कम समय में और अच्छे से समझ में आएगी। तो कहने का तात्पर्य यही और एक अति लाभ है। और इसका एक और भी अत्यंत और आसानी लाभ यह है या में प्रकट लखात कि यह हमें क्या करना, हमें अपनी भाषा में बात करनी चाहिए। निज भाषा में कीजिए जो विद्या की बात। अगर हम पढ़ाई लिखाई की भाषा बात अपनी भाषा में करें तो ये हमारे लिए क्या है, और भी ज़्यादा अच्छा है और हमें समझ में आएगा। अगला देखते हैं। तेहि पुनि आवे लाभ सब बात सुने जय कोय, यह गुण भाषा में मह कबहु नाही होय। तेहि पुनि पावे लाभ सब बात सुने जो कोई। तो जब हम अपनी भाषा में बात करेंगे तेह पुनि पावे लाभ सब, तो उसका लाभ हमें ही नहीं अपितु हमारे आसपास के जितने लोग रहेंगे सभी को होगा। बात सुने जो कोई, जो जो हमारी बात को सुनेगा उस उसको लाभ होगा। यह गुण भाषा और मह कबहू नाही होए। इस भाषा के गुण और इसके बारे में मतलब हम जब अपनी भाषा में बात करेंगे तो हमारे अगल बगल के लोगों को भी जो हमारा मतलब हमारी भाषा को समझेंगे उन्हें क्या होगा, और भी ज़्यादा आनंद होगा और उन्हें भी समझ में आएगा, कभू ना ही होए। और इससे हमारा कोई भी मतलब खराब चीज़ नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ हमारी भलाई होगी। अब हम अठवां की व्याख्या देखते हैं। विविध कला शिक्षा अमित ज्ञान अनेक प्रकार, सब देशन से लय करहूँ भाषा माहि प्रचार। विविध कला शिक्षा अमित ज्ञान अनेक प्रकार, विविध विविध कला मतलब हमारी अनेक कला, शिक्षा अमित ज्ञान अनेक प्रकार। हमें इस संसार की हर एक भाषा और हर एक शिक्षा में अपनी भाषा को मतलब हर एक अब हमारे इस संसार के हर एक कला को, हर एक शिक्षा को, हर एक ज्ञान को हमें क्या करना चाहिए, अर्जित करना चाहिए और उसको क्या करना, अपनी भाषा में क्या करना चाहिए, उसका प्रचार प्रसार करना चाहिए। सब देशन में लेकर हूँ भाषा माही प्रचार।
हर एक भाषा की हमको क्या करना है, हमें हमें हर एक भाषा को प्राप्त करके उसकी क्या करना चाहिए, उसकी कला की, उसकी शिक्षा की अनेक प्रकार से हमें क्या करना चाहिए, प्रसार और प्रकार, उसका प्रसार करना चाहिए ताकि लोगों का भी ज्ञान बढ़े। तो हम नौवें की व्याख्या देखते हैं। भारत में सब भिन्न अति ताही सो उत्पात, विदेश मतहु विविध भाषा विविध लखात। भारत में सब भिन्न अति, हमारे भारत में सब क्या है, भिन्न अति, मतलब सब अलग अलग हैं। ताही सो उत्पात, और सबका अलग अलग से क्या हुआ, उत्पाद, मतलब सबका अलग अलग से उत्पादन हुआ है। विविध देश मतहु विविध भाषा विविध लिखात, लेकिन हमारे देश में क्या है, मतलब अनेक अनेक विविध विविध, मतलब हमारे विश्व में अनेक देश हैं, मतहु, और हर एक का अलग अलग मत है, विविध भाषा विविध लखात, और सबकी अलग अलग भाषा है और अलग अलग विचार है। लेकिन अगर हम सब में क्या करें, अपनी भाषा का प्रचार प्रसार करें तो क्या होगा, यह हमारे लिए लाभप्रद होगा। अगला देखते हैं दसवां का। सब मिली मिल ताशो छाड़ के दूजे और उपाय, उन्नति भाषा की करहूँ आहो भ्रांगत आय। सब मिली ताशे छाड़ के, मतलब हम सब मिलकर क्या करें, छाड़ के, छा छोड़ दे, छाड़ के मतलब छोड़ दे, हम सब लोग मिलकर के अन्य भाषाओं को छोड़ दे, दूजी और उपाय, हर एक उपाय को छोड़ दे, उन्नति भाषा की करूँ, क्या करें हम, अपनी भाषा, अपनी राष्ट्रभाषा हिंदी की क्या करें, उन्नति करें। आहो भ्रांगत आए, भ्रांगत का मतलब आवाहन करना, आवाहन करते हैं ना पूजा पाठ वगैरह जब होता है तो आवाहन करके भगवान को बुलाते हैं। तो यहाँ पे यही कहा गया कि आइए हम अपनी राष्ट्रभाषा हिंदी का आवाहन करें, अन्य सभी भाषाओं को छोड़ दें। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादातर अपने दोस्तों में शेयर करिए। और अगर आप को हमारी वीडियो और भी चाहिए या और भी पढ़ाई से रिलेटेड चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद। हम फिर अगली वीडियो में आप सभी से फिर से मिलते हैं।